हेलो डियर फ्रेंड्स, ये MP JE का पार्ट नंबर हम सेकंड डिस्कस करने वाले हैं। सो, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का अपनी वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि द कंडीशन ऑफ लैंड, खेत जो होता है उसकी वो कंडीशन या फिर वो उसकी स्थिति where the water table is at, पानी का जो लेवल है वो एट है या फिर near the ground level, ground level के ऊपर है या फिर उसके नज़दीक में है, and become determinantal to the plant life is called as. Determinant जो होता है हानिकारक होता है भाई, जो पौधे होते हैं उनकी ज़िंदगी के लिए, उसको आप किस नाम से जानते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुपर सैचुरेशन बोलेंगे, फ्लडिंग बोलेंगे, सीपेज फ्लड बोलेंगे या फिर वाटर लॉगिंग हम उसको बोलेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको हम वाटर लॉगिंग के नाम से जानते हैं। वाटर लॉगिंग तो सभी को पता है कि वह वाटर लॉगिंग क्या होती है, कैसे इसको कंट्रोल करना है। सो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ की वाटर लॉगिंग से जो होता है, जो टेम्परेचर होता है सॉइल मिट्टी का, वो गिर जाता है। ये पॉइंट्स भी हमने डिस्कस किया है अपनी वीडियो में। सो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, what is distemper. Distemper क्या होता है? सो डिस्टेम्पर क्या होता है, इसके कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। इसकी जो डेफिनेशन होती है, डिस्टेम्पर जो होता है एक पेंट होता है। इसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट की अगर आप बात करेंगे तो इसको स्क्वायर मीटर में ही मेजर किया जाता है। तो ये एक पेंट होता है consisting of powder, chalks, pigment and water, इसमें ये होता है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो ये लाइट इन कलर होता है। इसको जब आप कोटिंग करते हैं इसकी इसकी तो बहुत ही पतली सी थिक लेयर बनती है, तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट बन जाता है। एंड ये लेस ड्यूरेबल होता है अगर आप अदर पेंट से इसको कंपैरिजन करते हैं, जैसे कि ऑयल पेंट्स हो गया हमारे पास, तो उनसे बहुत ही ये लेस ड्यूरेबल होता है, इनकी बहुत ही टिकाऊ नहीं होता है। इसको अंदर की साइड किया जाता है, अंदर की जो दीवारें होती है वहाँ पर किया जाता है, क्योंकि एटमॉस्फेयर के इफेक्ट में आएगा तो ये नीचे चला जाएगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड ये बहुत ही सस्ता होता है, चीपर होता है। ये पॉइंट भी आप याद कर लीजिए, क्योंकि इसको लेकर भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है बन सकता है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, imaginary line joining equal dash is known as isohyets. तो ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Imaginary line joining equal dash is known as isohyet, very important question है। इसी तरह के मैं आपके लिए पाँच छः पॉइंट्स और भी अपने कम्युनिटी सेक्शन में ऐड कर दूंगा, आप उनको भी जाकर देख लीजिएगा। क्यों वैसे तो मैं ये इस वीडियो के पहले ही डाल दूंगा, दो दिन चार दिन पहले, तो आप उनको जाकर देख सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो हमारी थोड़ी लेट ही पब्लिश होगी। हम पहले इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो इसके जो कम्युनिटी सेक्शन में प्रोवाइड करेंगे हम, वो पहले ही आपको प्रोवाइड हो जाएगा। तो वहाँ पर रोज़ का रोज़ आप विजिट कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कि भाई हम बहुत सारी आपके लिए जो है पोस्ट पोस्ट ऐड करते रहते हैं, तो उन वो भी लगाना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आइसो हाइट्स की बात की है तो आइसो हाइट जो होता है join of rainfalls, option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। तो ऐसे ही अगर आपसे कंटूर से पूछा जाए कि भाई imaginary line joining equal dash is known as isohyet line, तो उसका रेनफॉल था। तो कंटूर के लिए जो होता है वो एलिवेशन होता है, पॉइंट्स ऑफ इक्वल एलिवेशन, ये भी आप याद रखिए। एक आइसो बार भी होता है, आइसो बार तो सभी को पता है कि आइसो बार जो होता है वो प्रेशर से ही रिलेट करता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, Which of the following construction material is not a constituent of cement concrete? Cement concrete का कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट नहीं है यहाँ पर, ये हमें बताना है। तो सीमेंट कंक्रीट की अगर आप बात करेंगे, इसमें एक बाइंडिंग मटेरियल ऐड होता है एंड बाकी जो होते हैं वो इनर्ट मटेरियल की तरह ऐड होते हैं, जैसे एग्रीगेट हो गया। तो यहाँ पर जो रहेगा मोटार जो होता है ये नहीं यूज होता है, क्योंकि मोटार जो होता है आपको पता है कि सीमेंट एंड सैंड का बनता है, ये प्लास्टर वर्क के लिए यूज होता है। बाकी जो लाइम एंड ये सीमेंट होता है इसको आप यूज कर सकते हैं एज ए बाइंडिंग मटेरियल की तरह। स्टोन तो आपको पता है कि एग्रीगेट की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। सो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन में से डी तो नहीं है, सी लिखा हुआ है, तो पर कोई बात नहीं, नज़र तो हमें डी में आ रहा है, ए बी सी डी, तो डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर मोटार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हम यहाँ पे देखते हैं, name the type of sheet, name the type of sheet which has both Everite big size and Everite standard. Everite big size and Everite standard, वो कौन सी शीट होती है? तो वो शीट होती है A C sheet. A C sheet, A for asbestos cement sheet. तो ये होता है एस्बेस्टस सीमेंट जो होती है, सीमेंट शीट जो होती है, ये सीमेंट में 15% आप एस्बेस्टस जो रेशे होते हैं उनको ऐड करके बनाई जाती है एसी शीट जो होती है। 15% एस्बेस्टस जो रेशे होते हैं उनको ऐड करके बनाई जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप एसी सीट की जो चौड़ाई होती है उसकी बात करेंगे तो चौड़ाई जो होती है एक पॉइंट जीरो पाँच मीटर इसकी चौड़ाई होती है, क्योंकि चौड़ाई से भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। एंड एसी शीट की अगर आप बात करेंगे तो ये पूर्ण रूप से आपको पता है कि वाटर रजिस्ट कर सकती है, पानी तो अंदर आएगा ही नहीं। एंड ये जो एसी शीट होती है फायर को भी रजिस्ट करने की इसके पास कैपेसिटी होती है, क्योंकि एसी है, सीमेंट की शीट है, तो इसमें भाई आग लगने के कोई भी चांसेस नहीं है। पानी भी कैसे आएगा, क्योंकि एसी की शीट है, आपको पता है कि स्लैब्स वगैरह जो होते हैं वहाँ पर अंदर पानी भी नहीं आता है। तो ये कॉमन चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि भाई ए फोर, देखिए asbestos, C for cement sheet.
कॉमन चीज़ है, सभी को पता होना चाहिए कि भाई इसमें ये क्वालिटी हो सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, fluid change the volume under external pressure. Fluid fluid जो होता है एक भाई जो अपनी वॉल्यूम जो होती है उसको चेंज कर रहा है जब उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल प्रेशर या फिर फोर्स लग रही है, ड्यू टू किस वजह से, प्लास्टिसिटी, इलास्टिसिटी या विस्कोसिटी या फिर कंप्रेसिबिलिटी। क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए? एक ऐसा फ्लूइड जो अपनी वॉल्यूम जो है वो उसको चेंज कर रहा है due to external force pressure, उसको आप कंप्रेसिबिलिटी फोर्स लग रही है, वो compressibility due to compressibly compressibility जो होती है उसकी वजह से वो अपनी प्रॉपर्टी को चेंज कर रहा है, वॉल्यूम जो होती है, तो उसको आप कंप्रेसिबल फ्लूइड बोलते हैं। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, specific gravity value for pure bitumen is in the range of. Specific gravity जो होती है प्योर बिचुमन की वो आ, कितनी होती है, रेंज कौन सी रेंज में होती है वो, कॉमन क्वेश्चन है ये। तो पॉइंट नाइन्टी सेवन से वन जीरो टू ये जो होती है बिचुमन की स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है। टार की अगर आप बात करेंगे तो टार की जो होती है वन पॉइंट दस से लेकर one point two five five जो होती है ये टार की वैल्यू होती है। सीवेज की अगर आप बात करेंगे तो सीवेज की एक होती है, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। लाइम की अगर आप बात करेंगे चूना जो होता है उसकी बात करेंगे तो थ्री पॉइंट फोर जीरो ये लाइम की होती है। स्पेसिफिक ग्रेविटी को अगर मेजर करने की बात करेंगे आप तो पिक्नोमीटर के द्वारा आप इसको मेजर कर सकते हैं। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, a pipe which carries discharge from water closet, W C से, डब्ल्यू सी जो होती है वहाँ से वो पानी को कैरी कर रहा है। एक ऐसी पाइप जो डब्ल्यू सी से पानी को कैरी कर रहा है एंड उसको डिस्चार्ज कर रहा है, उस पाइप को आप किस नाम से जानते हैं? सो वेरी इंपॉर्टेंट, डब्ल्यू सी जो होती है वाटर क्लोसेट जो होता है, अगर इसमें हमारा जो एक्सक्रीटा होता है, ह्यूमन का जो एक्सक्रीटा होता है, मल मूत्र जो होता है, उसको कैरी ले जाने के लिए जो यानी कि डिस्चार्ज करने के लिए जो पाइप लगाई जाती है उसको आप सोइल पाइप के नाम से जानते हैं। सोइल पाइप के बारे में हम थोड़ा बहुत आपको और बता दें तो सोइल पाइप जो होती है इसका जो मिनिमम डायमीटर होता है वो 80 एम एम से कम नहीं होना चाहिए। 80 एम एम इनके 8 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। कॉमन क्वेश्चन है ये, आपको पता होना चाहिए, 80 एम एम से कम नहीं होना, होना चाहिए। अगर आप एक छोटे से घर की बात करें तो वहाँ पर जो इस पाइप का डायमीटर रखा जाता है वो 100 एम एम रखा जाता है। कोई आप घर बना रहे हैं भाई तो उसके लिए 100 एम एम आप रखते ही हैं नॉर्मल केसेस में, लेकिन 80 एम से कम नहीं होना चाहिए। ये पॉइंट भी आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। बेस्ट पाइप जो होती है ये तो आपको पता है कि मल मूत्र वगैरह जो होता है, सॉरी मल नहीं, मूत्र वगैरह या फिर जो दूसरा होता है वेस्ट पानी, उसको ले जाने के लिए आप इस वेस्ट पाइप का यूज कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। यानी कि वेस्ट पाइप जो होती है उसको एक्सक्रीटा को छोड़कर अगर आपको मल मूत्र और पानी वगैरह जो होता है उसको अलग से ले जाना है तो आप इसको यूज करेंगे। अगला क्वेश्चन है give an example of for flaky shape of aggregate. Flaky shape जो होती है एग्रीगेट की, उसका हमें बताना है कि उसका एग्जाम्पल कौन सा होता है भाई। तो फ्लैकी एग्रीगेट जो होता है उसकी जो लीस्ट डिमेंशन होती है, लीस्ट डिमेंशन जो होती है वो थ्री फिफ्थ होती है उसके एवरेज साइज के। एवरेज साइज जो होता है उसका थ्री फिफ्थ होती है, लीस्ट डिमेंशन यही होती है। इसके एग्जाम्पल की अगर आप बात करेंगे तो वो लैमिनेटेड रॉक इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। ऐसे ही इलोंगेटेड होता है तो उसकी जो साइज होता है तो वो होता है नाइन फिफ्थ ऑफ, यानी कि नाइन फिफ्थ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए उसकी एवरेज साइज से। तो ये इलोंगेटेड के लिए हो गया। अब यहाँ पे बात आती है कि भाई अगर आपको कंक्रीट बनाना है तो फ्लैकी और इलोंगेटेड जो होता है एग्रीगेट, इनका कितना परसेंटेज आपके कंक्रीट में होना चाहिए। ये कॉमन क्वेश्चन तो नहीं है, लेकिन ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि इसके बारे में भी आपको पता होना ज़रूरी है। तो फ्लैकी एंड जो इलोंगेटेड होता है इनका जो परसेंटेज होता है वो 10 से 15% इनका परसेंटेज जो होता है वो होना चाहिए, इससे यानी कि ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इतना तक होना चाहिए। कॉमन चीज़ है, इसको भी आप याद कर लीजिए। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, wall constructed to carry a load of above structure is called. Wall constructed to carry a load of above structure, ऊपर के स्ट्रक्चर को, उसको आप किस नाम से जानते हैं? तो भाई एक ऐसी दीवार जिसको आप बनाते हैं ताकि वो लोड जो होता है ऊपर वाले स्ट्रक्चर का उसको भी सहन कर सके, कैरी कर सके, उठा सके, तो वो कौन सी दीवार होती है? तो वो होती है load bearing walls. Common question है, सभी को पता होगा भाई। पार्टीशन वॉल जो होती है ये लोड को कैरी नहीं करती है, ये सिर्फ आपको दिखा दिखाने के लिए होती है कि भाई हाँ भाई ये हमने पार्टीशन दिया है कि भाई एक कमरा दूसरा कमरा, ऐसे डिवाइड करने के लिए ये पार्टीशन वॉल जो होती है बनाई जाती है। पार्टीशन वॉल जो होती है ये वुडन फ्लैंक जो होते हैं, पट्टे जो होते हैं उनकी भी बनाई जा सकती है, स्टील जो होती है उसकी भी बनाई यानी बनाई जा सकती है, एसीसी शीट जो होती है उसकी भी ये पार्टीशन वॉल्स हो, हो सकती है, ब्रिक्स मसनरी की भी हो सकती है, स्टोन की भी हो सकती है। तो ये पार्टीशन वॉल्स इसी में ही आती है। तो कॉमन क्वेश्चन है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो पार्टीशन वॉल जो होती है इसको आप स्क्वायर मीटर में मेजर कर सकते हैं क्योंकि ये सिंगल ब्रिक्स की बनाई जा सकती है, बनाई जाती है। दस सेंटीमीटर इसकी जो होती है वो मोटाई होती है और मिनिमम साइज भी ब्रिक मसनरी जो होती है उसका यही होता है।
हंड्रेड एम एम या फिर टेन सेंटीमीटर, एक ही बात है, कॉमन चीज़ है। अगला क्वेश्चन देखिए, shaft of diameter D and length L has been loaded axially, the ratio of change in diameter to the original is called. A shaft of diameter D and length L has been loaded axially, उसको हमने लोड किया हुआ है axially, the ratio of change in diameter to the original, यानी कि पहले डायमीटर थोड़ा ज़्यादा था, अब डायमीटर चेंज हो गया या फिर ज़्यादा हो गया है, कम हो गया या फिर ज़्यादा हो गया, तो उसको आप क्या बोलते हैं? उसको हम लेटरल स्ट्रेन बोलेंगे। Lateral strain, change in length, आपको पता है कि change in length over original length, ये किसकी डेफिनेशन होती है? स्ट्रेन की होती है, इसका कोई भी यूनिट नहीं होता है, तो लेटरल स्ट्रेन हमारा आंसर रहेगा। एक्सिली हम लोड कर रहे हैं, एक्सिली कर रहे हैं तो भाई ये लेटरल ही आंसर रहेगा, ये लॉन्गिट्यूडनल नहीं रहेगा। लॉन्गिट्यूडनल तो लेंथ वाइज होता है। सो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एट I S code हमारे पास दिया गया है यहाँ पर one eight nine three two zero zero two is related to dash resistance design of structure. Simple बात है भाई, ये I S code किससे रिलेट करता है, किससे रिलेट करता है? तो कॉमन क्वेश्चन है, भूकंप से रिलेट करता है। कितनी बार हम डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन को। एमपी सब इंजीनियरिंग में क्वेश्चन पूछा गया था भाई कई बार। अगला देखिए, coal based thermal power station pollute the atmospheric by adding. कोयला आधारित ताप विद्युत केंद्र मिलाकर वातावरण को प्रदूषित करता है। क्या मिलाकर उसको प्रदूषित करता है? तो वो करता है N O X, S O two, S P M and C O, ये सारा मिलाकर प्रदूषित करता है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। भाई ये जो पावर स्टेशन कोल पर बेस्ड होता है, थर्मल पावर स्टेशन जो होता है, कोल जो कोयला होता है उस पर बेस्ड होता है, तो वहाँ से सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड नाम की कुछ बहुत ही जहरीली गैसें होती है, वो निकलती है, तो उससे जो वातावरण होता है उस पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है। तो यही इस क्वेश्चन में पूछा गया था, तो ये उसी के ही एग्जाम्पल बताए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, in some of the modern theodolite the internal focusing telescope has additive constant equal to. Additive constant जो होता है वो किसके बराबर होता है? ऐड करने वाला, एडिटिव मल्टीप्लाई, एक एडिटिव होता है, एक मल्टीप्लाई कांस्टेंट होता है।
तो एडिटिव की अगर आप बात करेंगे तो उसका एक फॉर्मूला होता है F plus D, F plus D, और इसका जो वैल्यू होती है वो जीरो होती है। लेकिन मल्टीप्लाइंग की अगर आप बात करेंगे तो वो होता है एफ बटे आई एंड इसका जो वैल्यू होती है वो हंड्रेड होती है मल्टीप्लाइंग के केसेस में। सो ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, according to Khosla the exit gradient of the surface flow. According to Khosla, Khosla जो है उसके अकॉर्डिंग एग्जिट ग्रेडियंट जो होता है सरफेस फ्लो के लिए वो क्या होता है, सरफेस फ्लो के लिए क्या होता है वो, तो वो डिपेंड्स करता है ब्रेड्थ एंड डेप्थ रेशियो जो होता है इस पर डिपेंड्स करता है। ब्रेड्थ एंड डेप्थ रेशियो जो होता है उस पर डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, अकॉर्डिंग टू हमारे इस I S code, ये I S code steel structure से रिलेट करता है, पार्शियली सेफ्टी फैक्टर जो होता है resistance govern by yielding, yield जो होता है उसके लिए कितना होता है, यील्ड की बात हो रही है यहाँ पे, यील्ड जो होता है तो यील्डिंग के लिए 1.10 होता है, 1.10 होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था, मैंने आपको पूरी जानकारी दी थी। According to working stress method W S M, modular ratio between steel and concrete is, steel and concrete is कितना होता है। मॉडुलर रेशियो जो होता है वो उसको हम एम से डिनोट करते हैं। एम जो होता है वो 280 ओवर 3 सिग्मा सीबीसी होता है, 3 सिग्मा सीबीसी होता है। तो 3 सिग्मा सीबीसी कहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन डी में दिया गया है। यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है बीच में, भाई दिया नहीं होता लेकिन इसको मल्टीप्लाई ही करना होता है, तो इसलिए ये खुद से मैंने ऑप्शन बनाए हुए हैं, तो कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन बनाए थे। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in mix design the proportion of one ratio two ratio four means, one ratio two ratio four इसका क्या मीनिंग होता है। सबसे पहले ये किस ग्रेड का रेशियो है आपको ये पता होना चाहिए। तो ये होता है एम पंद्रह ग्रेड का रेशियो होता है। आपको पता है कि वन क्या होता है, one part of cement, two part of sand and four part of aggregate. तो कहाँ पर दिया गया है, टू पार्ट सीमेंट गलत है, वन पार्ट सीमेंट बिल्कुल सही बात है, with four part of sand गलत है, one part of cement is mix with two part of sand बिल्कुल सही बात है, four part of coarse sand. Option C हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा, यही आंसर बनेगा। तो ऐसा मत सोचिए कि ये क्वेश्चन जो है कॉमन क्वेश्चन है, इसको लेकर क्वेश्चन एक और दो तरीके से और पूछा जाता है कि भाई अगर सीमेंट का वेट जो है फिफ्टी के जी है तो एग्रीगेट का वेट दिया होता है कि कितना होगा, जैसे कि ये रेशियो दिया गया है, इसी ऐसा ही कोई और रेशियो आपके पास दिया होगा तो सैंड कितना होगा, कितने केजी का होगा, एंड एग्रीगेट जो होता है वो कितने केजी का होगा, इस तरह से। और लीटर में वैल्यू होती है तो वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, maximum reinforcement in beam of width B and depth D should not be greater than. Minimum की अगर आप बात करें तो zero point eight five B D over F Y होता है, लेकिन मैक्सिमम की बात करेंगे तो फोर परसेंट होता है उसके क्रॉस सेक्शनल एरिया, यानी कि ये भी आंसर करेक्ट होता है। ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, plate load test is use to determine. Plate load type का एक टेस्ट होता है जिसको आप यूज करते हैं ताकि आप पता लगा सके किसका किसका पता लगाना है आपको भाई। सो भाई प्लेट लोड टेस्ट जो होता है ये सॉइल के केसेस में किया जाता है। जो साइट होती है, साइट पर फील्ड टेस्ट होता है ये। तो इससे आप जो अल्टीमेट वेयरिंग कैपेसिटी होती है सॉइल की, उसका पता लगाने के लिए आप यूज करते हैं। यहाँ पे प्लेट से ये हमें समझ में आ रहा है कि भाई यहाँ पे प्लेट यूज करते हैं। तो प्लेट जो होती है एक स्क्वायर टाइप की प्लेट होती है, स्क्वायर टाइप की, तो उसकी जो मोटाई होती है 25 एम एम उसकी मोटाई होती है। एंड जो प्लेट का अगर आप साइज़ की बात करेंगे, मिनिमम साइज़ की बात करेंगे तो वो थर्टी बाय थर्टी सेंटीमीटर का होता है। मैक्सिमम साइज़ की बात करेंगे तो seventy five into seventy five centimetre, ये मैक्सिमम साइज़ होता है, ये मिनिमम साइज़ होता है उसका। सो ऑप्शन डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। बेरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल को फाइंड आउट करने के लिए प्लेट लोड टेस्ट जो होता है वो किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, Webster design method used in. Webster design method जो होता है वो किस में यूज किया जाता है? तो वो यूज किया जाता है डिजाइन ऑफ ट्रैफिक सिग्नल जो होता है इसमें यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, square root of time. Square root of time fitting method is use to calculate. Square root जो होता है टाइम फिटिंग मेथड का, आप उसको यूज करते हैं ताकि आप कैलकुलेट कर सके कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन जो होता है। कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन जो होता है ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा सी। स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक है, करेक्ट कर लीजिए। कोएफिशिएंट ऑफ कंसोलिडेशन होता है C V. So option C answer हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला देखिए, Abyssinian tube well is a special type of strainer tube well in which the diameter of well pipe is kept equal to. Abyssinian tube well जो होता है एक स्पेशल टाइप का स्ट्रेनर ट्यूब वेल होता है। इसमें जो डायमीटर आप यूज करते हैं वेल पाइप का वो कितना रखा जाता है, किसके बराबर रखा जाता है?
सो डायामीटर की अगर आप बात करेंगे तो वो रखा जाता है 3.8 सेंटीमीटर। एंड जो स्ट्रेनर होता है, यहाँ पे स्ट्रेनर की बात की, की कर रहे हैं, तो स्ट्रेनर जो होता है इसकी लेंथ की अगर आप बात करेंगे तो लेंथ जो होती है वो 100 से 150 सेंटीमीटर रखी जाती है। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, surface tension has the unit of. Surface tension जो होता है उसका यूनिट होता है क्या होता है, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। Surface tension is the unit force per unit length, force per unit length is the unit. Option C हमारा कॉमन क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ और बताने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। सो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, methemoglobinemia the blue baby syndrome is caused by consuming water containing excess of, excess of किसकी एक्सेस, कौन सा एक्सेस ज़्यादा हो जाएगा तो आपको ब्लू बेबी नाम का रोग होता है, बच्चों में होता है वैसे ये, मैं जिसको आप मैथलेमोग्लोबिन के नाम से भी जानते हैं, तो वो होता है नाइट्रेट्स, नाइट्रेट। ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। सो जो पोर्टेबल पानी होता है उसमें जो नाइट्रेट की मात्रा होती है वो पैंतालीस एम जी पर लीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ऑप्शन ए हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, if rail length is thirteen metre, rail की जो लेंथ है वो तेरह मीटर है, स्लीपर डेंसिटी कितनी है, एम प्लस फोर दी गई है हमारे पास। How many sleeper would be required in one kilometre length of the track, how many sleeper, कितने स्लीपर लगेंगे एक किलोमीटर लेंथ जो होती है ट्रैक की उसके लिए। हमारे पास सारी चीज़ें गिवन है, रेल की लेंथ दी गई है तेरह मीटर लेंथ है भाई रेल की, एंड उसकी स्लीपर डेंसिटी भी गिवन है हमारे पास M plus four, and sleeper एक किलोमीटर के लिए कितने लगेंगे फाइंड आउट कीजिए। एम प्लस फोर यानी कि एम हमारे पास एम की वैल्यू थर्टीन दी गई है, plus four is equal to seventeen हमारे पास आ गया, एंड रेल लेंथ कितनी है तेरह मीटर है, एंड एक किलोमीटर के लिए हमें बताना है तो एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक हज़ार होते हैं, सभी को पता है, कॉमन क्वेश्चन है। तो हमें हाउ मेनी स्लीपर निकालने की स्लीपर कितने लगेंगे, तो सत्रह बटे थर्टीन इंटू थाउजेंड, इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास तीन सौ सात पॉइंट सिक्स नाइन आंसर आ जाएगा। तीन सौ सात point six nine it means कि तेरह सौ आठ आंसर हो जाएगा। इतने स्लीपर जो है एक किलोमीटर के लिए लगेंगे। ऑप्शन वैसे ए बी लिखा हुआ लेकिन ए आंसर हो जाएगा यहाँ पर, तेरह सौ आठ स्लीपर लगेंगे।
अगला अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का। To avoid lateral skidding, lateral skidding and overturning on a horizontal curve. Horizontal curve है वहाँ पर हमें लेटरल स्किडिंग एंड ओवरटर्निंग जो है उसको अवॉइड करना है, उससे बचना है भाई। The centrifugal ratio should always be less than, centrifugal ratio जो होता है वो किस वैल्यू से कम होना चाहिए? सेंट्रीफ्यूगल रेशियो जो होता है किस वैल्यू से कम होना चाहिए? सो वो कम होना चाहिए एफ एंड बी बटे टू एच, ऑप्शन ये आंसर हो जाएगा। ये एंड ये आंसर होता है, लेकिन बोथ एफ एंड बी बटे टू एच यहाँ पर दिया तो हमारा आंसर यही आंसर बन जाएगा, डी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे 27 क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ।